Hello everyone, I hope you all are doing great. मैं हूं Aditi और स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। गाइज, इस वीडियो में हम दो बहुत ही यूजफुल advanced english structures सीखेंगे, जिनसे हम इंग्लिश में बोलना सीखने वाले हैं कुछ ऐसे हिंदी के सेंटेंसेस को, जैसे कि वहाँ जाना बेवकूफ़ी है, उस पर भरोसा करना बेवकूफ़ी थी, मैंने तभी का तभी उसे मना कर दिया था, वे तुम्हें तभी का तभी रोक लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के पहले वाले स्ट्रक्चर से, जिसके रूल के अकॉर्डिंग सबसे पहले आता है इट। इट के बाद हेल्पिंग वर्ब आती है सेंटेंस के टेंस के अकॉर्डिंग। इसके बाद फुलिश आता है, फुलिश के बाद टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है और लास्ट में अदर वर्ड्स आते हैं सेंटेंस में अगर कुछ बच जाते हैं तो। चलिए कुछ एग्जाम्पल्स देखिए जिससे आपको इसका मतलब अच्छे से क्लियर हो जाए। वहाँ जाना बेवकूफ़ी है। It is foolish to go there. It is foolish to go there. It से हमने अपने सेंटेंस की स्टार्टिंग की है। इसके बाद is helping verb आई है क्योंकि प्रेजेंट टेंस का सेंटेंस है। इसके बाद फुलिश टू आया है। इसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आई है गो सेंटेंस के अकॉर्डिंग और लास्ट में आया है there. Next example है, उस पर भरोसा करना बेवकूफ़ी थी। It was foolish to trust him. It was foolish to trust him. तुम्हें कुछ भी समझाना बेवकूफ़ी है। It is foolish to make you understand anything. It is foolish to make you understand anything. इतनी महंगी ड्रेस खरीदना बेवकूफ़ी थी। It was foolish to buy such an expensive dress. It was foolish to buy such an expensive dress. उनसे पंगा लेना बेवकूफ़ी है। It is foolish to mess with them. It is foolish to mess with them. So guys, ये था पहला स्ट्रक्चर आज का, जो कि होपफुली आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए अब देखिए आज का सेकंड वाला स्ट्रक्चर, जो कि है तभी का तभी या फिर उसी वक्त का। इसको इंग्लिश में बोलने के लिए then and there का यूज किया जाता है। रूल देखिए इसका, जिसके अकॉर्डिंग सबसे पहले आता है हमारा मेन सेंटेंस, जो कि किसी भी टेंस का हो सकता है, और इसके बाद आता है then and there. चलिए कुछ एग्जाम्पल्स देखिए जिससे आपको इसका मतलब अच्छे से क्लियर हो जाए। मैंने तभी का तभी उसे मना कर दिया था, या फिर मैंने उसी वक्त उसे मना कर दिया था।
I refused him then and there. I refused him then and there. यहाँ पर देखिए, सबसे पहले जो हमारा मेन सेंटेंस है, मैंने उसे मना कर दिया था, इसकी इंग्लिश ट्रांसलेशन आई है आई रिफ्यूज्ड हिम और इसके बाद आया है then and there और सेंटेंस हो गया है कंप्लीट। नेक्स्ट एग्जाम्पल है, वे तभी का तभी तुम्हें रोक लेंगे। They will stop you then and there. They will stop you then and there. तुम्हें तभी का तभी कुछ बोलना चाहिए था। You should have said something then and there. You should have said something then and there. वो तभी का तभी घर चला गया था। He left for home then and there. He left for home then and there. Police चोर को तभी का तभी पकड़ लेगी। The police will catch the thief then and there. The police will catch the thief then and there. So guys, ये थे आज के दो बहुत ही यूजफुल advanced english structures जो कि आई होप कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गए हैं। तो अब आपकी स्क्रीन पर ये रहा आपका होमवर्क। इन दो सेंटेंसेस को ट्रांसलेट कीजिए इंग्लिश में और कमेंट करके मुझे अपना आंसर ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिए। चलिए अब हम मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।